आप जानते ही होंगे कि सिरका अर्थात विनेगर, जिसका हम चाउमीन, सूप या अन्य भोज्य सामग्री जैसे मूली, प्याज आदि में भी उपयोग करते हैं, वह ऐसीटिक अम्ल का तनु विलयन होता है। आज हम ऐसीटिक अम्ल, जिसे Athonoik Amla भी कहते हैं, के भौतिक व रासायनिक गुणों का अध्ययन करेंगे। Athonoik Amla का रासायनिक सूत्र है C H three C O O H। यह एक कार्बनिक अम्ल है जिसमें सी ओ ओ एच प्रकार्यात्मक समूह होता है। इसकी एक विशिष्ट गंध होती है जिसे हम सिरके की गंध भी कहते हैं। यह कार्बनिक अम्लों के सामान्य गुण प्रदर्शित करता है, जैसे सोडियम कार्बोनेट व सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रासायनिक अभिक्रिया करता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ उदासीनीकरण अभिक्रिया करता है व अल्कोहल के साथ एस्टरीकरण की अभिक्रिया भी करता है। आज के प्रयोग के लिए हमें आवश्यक सामग्री जो चाहिए होगी वो इस प्रकार है: sodium hydrogen carbonate, sodium carbonate, sodium hydroxide, ethanol, phenolphthalein विलयन, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, पाँच प्रतिशत Athonoik Amla, नीले लिटमस के पत्रक, दो बीकर, मापक सिलेंडर दस एम एल वाला, त्रिपाद स्टैंड, बर्नर और तार की जाली। सबसे पहले हम Athonoik Amla के भौतिक गुणधर्मों जैसे रंग, गंध व जल में विलेयता की जांच करेंगे। अम्ल को अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सी इसकी एक मात्रा ऐसीटिक अम्ल की एक परख नली में लेते हैं और देखते हैं कि इसका क्या रंग है। मैंने ऐसीटिक अम्ल की कुछ मात्रा परख नली में ली है और आप देख सकते हैं कि यह रंगहीन है। अब हम इसकी गंध को देखते हैं, जिसके लिए मैं थोड़ा सा इसको अपने नाक के पास ले जाती हूँ। मुझे इसमें एक विशेष और तीखी गंध आ रही है जिसको सिरके की गंध कहते हैं। अब हम एक दूसरी परख नली में जल की कुछ मात्रा लेते हैं।
और उसमें थोड़ा सा Acitik Aaml मिलाते हैं और हिलाकर देखते हैं। आप देख सकते हैं कि ऐसीटिक अम्ल जल में पूर्ण रूप से घुल गया है, अतः यह जल में घुलनशील है। और अपने प्रेक्षणों को प्रेक्षण सारणी में भी लिखते जाएंगे। और इसमें एक स्पैचुला के साथ थोड़ा सा सोडियम कार्बोनेट मिलाते हैं। और ध्यान से देखते हैं कि परख नली में लिए गए ऐसीटिक अम्ल और सोडियम कार्बोनेट में क्या कोई अभिक्रिया हो रही है। आप देख सकते हैं कि परख नली में एक गैस के बुलबुले से कुछ दिखाई दे रहे हैं हमें। थोड़ा सा ऐसीटिक अम्ल मैं और डालती हूँ इसमें। यहाँ ऐसीटिक अम्ल और थोड़ा सा इसको हिला देते हैं डालने के बाद। ऐसीटिक अम्ल और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के बीच जो अभिक्रिया होती है उसका रासायनिक समीकरण इस प्रकार है। ऐसीटिक अम्ल जमा सोडियम बाइकार्बोनेट, जिससे हमें प्राप्त होता है सोडियम एसीटेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड। अर्थात यहाँ जो गैस के बुलबुले निकल रहे हैं वह कार्बन डाइऑक्साइड हो सकती है या होनी चाहिए, जिसे हम एक प्रयोग द्वारा अभी निश्चित भी करेंगे। इसी प्रकार एक दूसरी परख नली लेते हैं और उसमें ऐसीटिक अम्ल की कुछ मात्रा फिर से लेते हैं। अब इसमें हम कुछ मात्रा सोडियम कार्बोनेट की मिलाएंगे। ये एक स्पैचुला में मैंने थोड़ा सा सोडियम कार्बोनेट लिया है। अब मैं इसमें ये जब डालती हूँ तो आप देख रहे होंगे थोड़ा सा हिलाने पे फिर से इसमें गैस के कुछ बुलबुले नज़र आ रहे हैं। यहाँ भी इन दोनों के बीच एक अभिक्रिया हो रही है ऐसीटिक अम्ल और सोडियम कार्बोनेट के बीच, और इस अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण इस प्रकार है। ऐसीटिक अम्ल जमा सोडियम कार्बोनेट, जिससे हमें प्राप्त होता है सोडियम एसीटेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड। ये गैस के बुलबुले कार्बन डाइऑक्साइड के ही हैं, जिसे हम एक डब्ल्यू ट्यूब में चूने के पानी से गुजार कर देख सकते हैं। अब हम एक डब्ल्यू ट्यूब में थोड़ा सा सोडियम कार्बोनेट लेते हैं। ये देखिए, ये मैंने इसमें थोड़ा सा ठोस सोडियम कार्बोनेट पहले से ही डाल के रखा हुआ है।
डब्ल्यू ट्यूब के दूसरे सिरे में मैं अब ये थोड़ा सा चूने का पानी डालती हूँ। अब हम एक ड्रॉपर की सहायता से थोड़ा सा Acitik Aaml इस सोडियम कार्बोनेट में डालेंगे इस तरफ से और देखेंगे कि क्या कोई अभिक्रिया हो रही है। ये देखिए, यहाँ आप देख रहे होंगे कि कुछ गैस यहाँ पे बन रही है। अब मैंने एक तरफ से यहाँ पे उंगली से इस ट्यूब को बंद कर दिया है ताकि ये गैस इस तरफ से होकर जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि चूने के पानी का विलयन यहाँ पे लिया हुआ है उसमें से गुजरे। अब आप ये देख रहे होंगे कि चूने का पानी अब कुछ दूधिया हो गया है। इस रंग परिवर्तन को आप आसानी से देख सकते हैं। चूने का पानी जो पहले रंगहीन था अब वह दूधिया दिखाई दे रहा है। अर्थात जो अभिक्रिया इस तरफ हुई है परख नली इसमें डब्ल्यू ट्यूब में, जिसमें हमने सोडियम कार्बोनेट और Acitik Aaml लिया था, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड निकली और वो इस प्रकार इस तरह से हमने चूने के पानी में से कार्बन डाइऑक्साइड को गुजारा, जिससे कि उसका रंग रंगहीन से दूधिया हो गया। इस डब्ल्यू ट्यूब के प्रयोग से यह निश्चित हो गया कि Acitik Aaml और सोडियम कार्बोनेट के बीच होने वाली अभिक्रिया से निकलने वाली गैस कार्बन डाइऑक्साइड है। अब हम एक और परख नली लेते हैं और उसमें Acitik Aaml की कुछ मात्रा इस तरह ड्रॉपर की सहायता से लेते हैं। अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा फिनोफ्थलीन डाल देती हूँ। ये दो तीन बूंदें फिनोफ्थलीन की Acitik Aaml के साथ इस परख नली में है। अब एक दूसरे ड्रॉपर की सहायता से सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन को बूंद बूंद करके इस परख नली में डालते हैं और साथ ही हिलाते भी जाते हैं और देखेंगे कि क्या हुआ। देखिए, गुलाबी रंग आया और फिर एकदम से ख़त्म हो गया, अभिक्रिया हुई और सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला। यहाँ हम सोडियम हाइड्रोक्साइड को बूंद बूंद करके डालते रहेंगे। मैं अब तक तीन बूंदें सोडियम हाइड्रोक्साइड की डाल चुकी हूँ और देखते जाते हैं कि कितनी बूंदें और मुझे डालनी है ताकि ये गुलाबी रंग जो आ रहा है ये स्थिर हो जाए।
अब तक हमने करीब पंद्रह बूंदें सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन की डाल दी हैं। अभी थोड़ा और डालते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। अब जो अभिक्रिया हो रही है वो पूरी होने वाली है और कुछ ही बूंदें और डालने पर हम देखेंगे कि यह रंग गुलाबी हो गया है, जो फिर पुनः रंगहीन नहीं होता है। ये देखिए, अभी अभिक्रिया पूरी हो गई और अतः अब हम ये सुनिश्चित रूप से कह सकते हैं कि जो Acitik Aaml की अम्लीय प्रकृति थी, जब हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला तो वह समाप्त हो गई, अर्थात अब यह विलयन अम्लीय नहीं रहा। हम इस परख नली में से इस विलयन की एक एक बूंद इन लिटमस पत्रों पर डालते हैं और देखते हैं कि क्या कोई रंग परिवर्तन हो रहा है या नहीं। यह नीला लिटमस पत्र है। आप देखेंगे कि इसका रंग परिवर्तित नहीं हुआ। इसी प्रकार जब हम लाल लिटमस पत्र को देखते हैं तो आप देखेंगे कि जिस भाग में हमने इस विलयन की कुछ मात्रा डाली थी उसका रंग नीला हो गया है, अर्थात अब इस विलयन की प्रकृति क्षारीय है और यह अम्लीय नहीं रहा। ऐसा क्यों हुआ, जबकि हमने प्रारंभ में इसमें ऐसीटिक अम्ल लिया था, उसकी अम्लीय प्रकृति जब हमने इसके अंदर बूंद बूंद करके सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला तो वह समाप्त हो गई। और यह एक उदासीनीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है, जिस अभिक्रिया को अब हम इस प्रकार लिख सकते हैं: Acitik Aaml जमा सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिससे हमें प्राप्त होता है सोडियम एसीटेट जमा जल। आइए अब एक और अभिक्रिया करते हैं, जो कि Acitik Aaml की एक बहुत रोचक अभिक्रिया है। यहाँ एक परख नली को मैंने इस तरह से क्लैंप कर रखा है। इसमें हम Acitik Aaml की कुछ मात्रा डालते हैं और फिर एक ड्रॉपर की सहायता से तीन चार बूंदें सल्फ्यूरिक अम्ल की इसमें डालते हैं।
याद रखिए कि सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल को लेना है, तो इसलिए इसके प्रयोग में थोड़ा सावधानी बरतनी है कि ये नीचे नहीं गिरे। ये देखिए, मैं इसमें अब तीन चार बूंदें सल्फ्यूरिक अम्ल की डाल रही हूँ। इसके बाद इसमें हम एथेनॉल डाल और इसके साथ ही मैंने ये Athonoik Amla यहाँ इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही दूसरी तरफ हमने एक बीकर लिया है जिसमें जल की कुछ मात्रा है। अब हम इस जल को थोड़ा गर्म करेंगे क्योंकि इस अभिक्रिया के होने के लिए थोड़ा सा हमें इस मिश्रण का ताप बढ़ाना होगा। मैं ये बर्नर की सहायता से यहाँ पे इस पानी को गर्म कर लेती हूँ पहले, और फिर जल में रखे गर्म पानी में इस परख नली को हिलाते हुए कुछ देर तक गर्म करती हूँ। आप ये देखिए कि पानी अब कुछ गर्म होना शुरू हो गया है। इस प्रक्रिया को हम चार पाँच मिनट तक इसी प्रकार करते रहते हैं। परखनली में ऐसीटिक अम्ल और एथेनॉल की लगभग बराबर मात्रा है, जिसमें सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की चार पाँच बूंदें भी मिलाई गई हैं। अब चार पाँच मिनट हो गए हैं और हम ये देखते हैं कि क्या कोई सुगंध या कोई और तरह की गंध आ रही है। मुझे एक बहुत अच्छी सी फलों जैसी सुगंध इसमें महसूस हो रही है, जो कि सिरके की गंध से बिल्कुल अलग है। हमने शुरू में सिरके की गंध को भी देखा था, जिसकी एक अभिलक्षणिक गंध थी, बिल्कुल तीखी, और अब जब हमने यह अभिक्रिया की है तो इससे हमें एक अलग प्रकार की गंध प्राप्त हो रही है। अर्थात इस प्रकार इसमें एक नया यौगिक बन गया है जिसे कि हम एस्टर कहते हैं। अर्थात Acitik Aaml से प्रारंभ करके हमने अब एक एस्टर प्राप्त कर लिया है जिसकी फलों जैसी गंध होती है। इस अभिक्रिया को एस्टरीकरण अभिक्रिया कहते हैं और प्राप्त यौगिक को एस्टर कहते हैं। इस अभिक्रिया को हम इस प्रकार लिख सकते हैं। ऐसीटिक अम्ल जमा एथेनॉल, जिससे हमें प्राप्त होता है एथिल एथेनोएट या एथिल एसीटेट। एक ही यौगिक के नाम है ये और साथ में जल प्राप्त होता है। तो यह भी एक बहुत रोचक अभिक्रिया है ऐसीटिक अम्ल की। अब हमने एस्टर प्राप्त कर लिया है और अब हम इस बर्नर को बंद कर देते हैं। आज के Athonoik Amla के भौतिक और रासायनिक गुणधर्मों के जानने के प्रयोग में हमने जो देखा, आइए अब उसको दोहरा लें। Athonoik Amla एक रंगहीन और जल में घुलनशील पदार्थ है। यह सोडियम कार्बोनेट व सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा इसे उदासीनीकृत किया जा सकता है और अल्कोहल जैसे एथेनॉल के साथ अभिक्रिया करके यह एक एस्टर बनाता है जिसकी फलों जैसी गंध होती है। Athonoik Amla के भौतिक और रासायनिक गुणधर्मों के बारे में आज हमने प्रयोग द्वारा देखा। अब हम इन गुणधर्मों को सारणी एक और सारणी दो में लिख लेते हैं। रंग, आपने देखा कि ऐसीटिक अम्ल का कोई रंग नहीं होता। गंध, इसकी एक तीखी और विशिष्ट गंध होती है जिसे सिरके की गंध कहते हैं। विलेयता, यह जल में पूर्ण रूप से विलय होता है। रासायनिक गुणधर्मों की जब हम बात करते हैं तो हमने देखा कि सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ ऐसीटिक अम्ल की अभिक्रिया से कार्बन डाइऑक्साइड और जल प्राप्त होते हैं और साथ ही सोडियम एसीटेट भी बनता है। जब हम ऐसीटिक अम्ल की सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो इसका उदासीनीकरण हो जाता है। जब हम ऐसीटिक अम्ल की एथेनॉल जैसे कि किसी भी अल्कोहल के साथ अगर अभिक्रिया करते हैं तो हम देखते हैं कि इससे एस्टर प्राप्त होते हैं और इस अभिक्रिया को एस्टरीकरण कहते हैं। आज हमने ऐसीटिक अम्ल के रोचक भौतिक और रासायनिक गुणधर्मों के बारे में जाना। हम आशा करते हैं कि इसके बाद आप जब भी Athonoik Amla का प्रयोग करेंगे, आप इन गुणधर्मों को अवश्य ही ध्यान में रखेंगे। धन्यवाद।